वॉलीवुट के दवन को मानने की साजिश लॉरेंस रच रहा था उनीके फार्म हाउस में लंबे समय से कर रहा था अच्छे से होम वग। उनको मानने की साजिश उनी के घर में जी सल्मान खान को मानने के लिए लॉरेंस चार बार प्लैनिंग कर चुका है इसके लिए उसने राइफल तक खरीदी इसके लिए लॉरेंस ने शूटर संपत नहरा को 2018 में सल्मान को मानने के लिए मुंबई तक भेजा सल्मान संपत के पिस्टॉल की रेंज से काफी दूर रह गए ऐसे में वो मार नहीं पाया बाद में जादा रेंज वाली एक राइफल चाल लाक रुपे में खरीद कर संपत को दी गई वो सल्मान को मार बाता उससे पहले ही पकड़ा गया इसके बाद लौरंस ने चुना कपिल पंडित को सल्मान को मानने के लिए उसने भी दो बार कोशिश की पर उसकी कोशिशे नाकाम रही दरसल मूसे वाला के मडर से पहले ही सल्मान को मानने की साजिश रची जा चुकी थी लॉरंस ने सलमान को मानने के लिए पूरी प्लैनिंग कर ली थी वो भी मूसे वाले के हत्या से पहले प्लैन A के फेल हो जाने के बाद गैंग ने प्लैन B तयार किया था सलमान को मानने के लिए इस प्लान को गोल्डी बराद लीट कर रहा था गोल्डी ने सलमान को मानने के लिए कपिल पंडित को चुना था और ये तैह हुआ था कि पनवेल फार्म हाउस जाने के वक्त हमला किया जाएगा ये लोग लगातार सलमान के एक्टिबिटी पर ध्यान रख रहे थे इस प्लान को एक्जेक्यूट करने के लिए कपिल पंडित मुंबई के पनवेल में संतोष जादब दीपक मुंडी और बाकी शूटर्स के साथ एक किराय का कमरा लेकर रुखा था क्योंकि यहीं सलमान का फार्म हाउस है वो और उसके साथ ही यहां करीब देड़ महने तक रु रन मामले के बाद से गाड़ी की स्पीड कम रखते हैं सलमान जब भी पनवेल में अपने फार्म हाउस पर आते हैं तब उनके साथ शेरा भी मौजुद होता है इन्होंने पूरी रैकी कर ली थी सलमान को मानने के लिए पर हाली में 10 सप्टमबर को पंजाब पुलिस ने गै चोड़ने की फिराक में था उसे फर्जी पासपोर्ट के जरिये काटमांडू से फ्लाइट पकड़ कर दुबई में सेटल होना था इसके लिए कनाड़ा में बैठे गैंक्स्टर गोल्डी बरार के इशारे पर नेपाल में राजेंद्र जोकर नाम का गैंक्स्टर उसकी मद रिपोर्ट जन्भाबना ताइम्स